Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम करने जा रहे हैं you vs them reading. Next 48 hours में आप लोगों के कनेक्शन में क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटी है, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी आपके पर्सन के साथ क्या सिचुएशन है, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है और बिल्कुल भी जेंडर स्पेसिफिक नहीं। आप इसको मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए और सेम जेंडर के लिए भी। ये बिल्कुल एक timeless रीडिंग है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। इसके अलावा शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की ये रीडिंग। सबसे पहले आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे। सो 6 कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। 4, 5 and 6। So let's see आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी क्या है। ओके, पहला कार्ड है हमारे पास चीटिंग। सो मे बी आपको ऐसा लगता है कि आपके पर्सन ने आपको चीट किया है या फिर लिटरली आपके पर्सन ने आपको चीट किया है, चीटिंग की एनर्जी है। बट ये कार्ड सबके लिए नहीं होगा, बहुत स्पेसिफिक है। फिर है हमारे पास हार्ट ब्रेक। सो आप लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा आपको दुख है, तकलीफ़ है, हार्ट ब्रोकन महसूस कर रहे हैं। फिर हमारे पास है इंटरनेट। सो मे बी ये कनेक्शन आपका इंटरनेट के थ्रू बना या सोशल मीडिया के थ्रू बना। फिर है हमारे पास डार्कनेस। सो इस वक्त आप लोगों को ऐसा लगता है कि अंधेरा है, आ, वीराना, वीरान महसूस हो रहा है, बहुत ज़्यादा एम्प्टीनेस है, डार्कनेस है। आपको ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी बहुत डिफ़िकल्ट है या सब कुछ ख़त्म हो रहा है। अगेन ये मैसेजेस सबके लिए नहीं होंगे, मे बी आपकी फीलिंग इससे टोटली ऑपोजिट हो, बट किसी के लिए ये मैसेजेस हैं। और फिर है हमारे पास पॉज। सो आप लोगों का कनेक्शन अभी पॉज में है, स्टक है सिचुएशन, कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही, कोई मूवमेंट नहीं हो रही। और फिर है हमारे पास call and text. So maybe आप लोग मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं कॉल या टेक्स्ट, अभी आप लोगों का कॉन्टैक्ट नहीं है या फिर लेस कॉन्टैक्ट है। सो ये ओवरऑल कुछ मैसेजेस हैं, ज़रूरी नहीं कि आप इन सबसे रेजोनेट करें। लेट्स स्टार्ट। आपकी एनर्जी से शुरुआत होगी और फिर आपके पर्सन की एनर्जी हम देखेंगे।
So you versus them reading में हमेशा ही मैं ऐसे करती हूँ कि सिक्स कार्ड्स ऊपर वाले आपके लिए हैं और नीचे वाले सिक्स कार्ड्स आपके पर्सन के लिए। सो, हम आप दोनों की एक दूसरे के लिए फीलिंग्स देखेंगे सबसे पहले और फिर हम ऑरेकल्स से देखेंगे कि next 48 आवर्स में क्या हो सकता है। So bottom of the deck पर ओवरऑल एनर्जी होगी जो कि आप दोनों की म्यूचुअल एनर्जी होगी। सो लेट्स स्टार्ट। हमारे पास है नाइट ऑफ सोर्ड्स। सो ये फास्ट मूवमेंट का कार्ड है और ये आप दोनों की एनर्जी है। सो इसे मैं पॉजिटिव इंडिकेशन लूँगी बिकॉज़ ये कम्युनिकेशन है, ये प्रोग्रेस है, ये मूवमेंट है और बड़ी क्विक मूवमेंट है। आप लोग डार्कनेस से बाहर आ रहे हैं डेफिनेटली। आप दोनों ही एक दूसरे से कम्युनिकेट करना चाहते हैं, दोनों एक दूसरे से बात करना चाहते हैं, कुछ क्लैरिफाई करना चाहते हैं, मे बी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग थी जिसे ख़त्म करना चाहते हैं। सो ये आप दोनों की म्यूचुअल एनर्जी है कि आप लोग क्लियरली डायरेक्टली एक दूसरे से बात करना चाहते हैं, एक दूसरे की तरफ एक पुल महसूस कर रहे हैं, बात करना चाह रहे हैं एक दूसरे से। सो ये आप दोनों की म्यूचुअल एनर्जी है। अब हम स्टार्ट करेंगे आपकी फीलिंग्स से। आप क्या फील कर रहे हैं अपने पार्टनर के लिए। हमारे पास है ace of wands, ace of swords, double aces, हमारे पास दो एसेस आ गए हैं। फिर है हमारे पास द हाई प्रीस्टेस, फिर है हमारे पास the hierophant, ace of pentacles. Wow, three aces हैं आपकी रीडिंग में। और फिर है द चैरियट। ये आपकी एनर्जी है। आपके पर्सन की एनर्जी देख लेते हैं। फोर ऑफ पेंटिकल्स, स्ट्रेंथ, ये उनकी फीलिंग्स हैं आपके लिए। The hermit, सो डेफिनेटली कुछ लोग less to no contact situation में हैं। फिर है हमारे पास the lovers, next is the moon, और फिर है हमारे पास द डेविल। ओके, सो आपकी एनर्जी से स्टार्ट करते हैं। आपकी फीलिंग्स क्या हैं आपके पर्सन के लिए। सबसे पहले स्टार साइंस डिस्कस कर लेते हैं। Taurus, Virgo, Capricorn. Taurus, Virgo, Capricorn बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, सारे ही स्टार साइंस रिप्रेजेंट हो रहे हैं। लियो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, पाइसीज, कैंसर बहुत स्ट्रॉन्ग है, एक्वेरियस, लीब्रा भी आप ऐड कर लीजिए, जेमिनाई, सारे ही स्टार साइंस हो रहे हैं रिप्रेजेंट। सो जो बहुत स्ट्रॉन्ग थे वो भी मैंने आपसे डिस्कस कर लिए, लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, आपकी एनर्जी, जैसा कि मैं कह रही थी कि ऊपर वाले कार्ड से ज़रूरी नहीं कि हर कोई रेजोनेट कर सके, आपको पता है कि ये एक General Reading है। सो, ये कार्ड्स बहुत ही ज़्यादा ऑपोजिट हैं। I feel कि you are sitting in your power. आप लोग बहुत स्ट्रॉन्ग इंडिविजुअल्स हैं। Um, आप लोगों की एनर्जी इस वक्त बहुत स्ट्रॉन्ग है, बड़ी हाई वाइब्रेशनल है, बहुत ज़्यादा आप लोग कीन ऑब्जर्वर्स हैं। आप लोग खामोशी से ऑब्ज़र्व कर रहे हैं अपने पर्सन को। आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं, हाईली इंटेलिजेंट। आप लोग बहुत इंटेलिजेंट हैं, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं। I feel कि आप में से कोई टीचर हो सकता है, कोई स्पिरिचुअल टीचर, कोई रेकी हीलर हो सकता है, कोई मोटिवेशनल स्पीकर हो सकता है। बट अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, जस्ट आप लोग बहुत स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग हैं और आप स्पिरिचुअली हर गुजरते दिन के साथ बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं और आप इस कनेक्शन को बहुत स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। आप लोग बहुत स्पिरिचुअली इन हैं, आप रिकग्नाइज़ कर रहे हैं कि ये कनेक्शन आपको स्पिरिचुअली ग्रो करा रहा है, आप कुछ लर्न कर रहे हैं इस कनेक्शन से। सो I feel कि यहाँ पर सिर्फ अट्रैक्शन और पैशन और लव ही नहीं है, बल्कि स्पिरिचुअल भी बहुत ज़्यादा ये कनेक्शन है आप लोगों के लिए और आपकी नज़र में इस कनेक्शन का बड़ा डीप मीनिंग है। आप अपने पर्सन से कम्युनिकेट करना चाहते हैं क्लियरली। मे बी आपने उन्हें ऑलरेडी कन्फ्रंट किया किसी बात पर और शायद आपको कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला और अब आप खामोशी से ऑब्ज़र्व कर रहे हैं अपने पर्सन को। आप डेफिनेटली उनके साथ इस कनेक्शन में प्रोग्रेस चाहते हैं। मुझे ये नज़र आ रहा है कि आपने let go नहीं किया है, आप उनके साथ एक फ्रेश न्यू स्टार्ट चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए ये नया कनेक्शन भी हो सकता है क्योंकि हमारे पास तीन एसेस हैं, बट ज़रूरी नहीं है। अगेन General Reading है। सो, आप लोगों की जो फीलिंग्स हैं वो बहुत ट्रू हैं आपके पर्सन के लिए, बट I almost feel कि आप लोग डेस्परेट नहीं हैं। अगर आपकी थिंकिंग इस वक्त ये है कि अगर वो नहीं भी आपकी ज़िंदगी में होते तो भी आप अच्छे से जिएंगे। You know what I am saying कि आप लोग डेस्परेट नहीं नज़र आ रहे हैं। You are sitting in your power. आप लोग मैग्नेटिक हैं, आप लोग बहुत स्ट्रॉन्ग हैं और स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं और आपको इस बात की परवाह नहीं है कि इस रास्ते में क्या तकलीफ़ है, क्या आने वाला है। आप लोग इस रास्ते पर चलने के लिए तैयार नज़र आ रहे हैं और अपने पार्टनर के साथ इस कनेक्शन पर काम करते करने के लिए भी तैयार नज़र आ रहे हैं। आपके अंदर कोई नेगेटिविटी मुझे नज़र नहीं आ रही है इस प्रेजेंट टाइम में। आप ओपन नज़र आ रहे हैं इस कनेक्शन के लिए और नई चीज़ें सीखने के लिए, लेसन्स लर्न करने के लिए, ग्रो करने के लिए, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए और अपने पार्टनर के लिए बिल्कुल ओपन नज़र आ रहे हैं। मुझे कोई यहाँ पर आपकी तरफ से यूँ कह लीजिए कि रेजिस्टेंस, डेस्परेशन की एनर्जी नज़र नहीं आ रही है। आप बहुत ज़्यादा कह लीजिए कि मच्योर एनर्जी में हैं और बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली आप लोग ग्रो कर रहे हैं। I also feel कि आप कोई स्पिरिचुअल हेल्प भी ले रहे हैं, आपके कोई गुरु हैं, कोई है जिनसे आप स्पिरिचुअल हेल्प ले रहे हैं, आप ख़ुद भी बहुत स्पिरिचुअल हैं जैसा मैंने कहा। सो आप लोग, आप लोगों ने अपना पीस ढूंढा हुआ है इस प्रेजेंट टाइम में। I feel कि आप एक पीसफुल एनर्जी में हैं और जैसे आपका दिल, आपकी इंटुइशन आपको गाइड कर रही है और आप इसलिए भी रिलैक्स हैं कि जो आपकी किस्मत में होगा, जो आपकी डेस्टिनी में होगा वो आ जाएगा। एंड मे बी कहीं ना कहीं आपको अपने ऊपर भी बड़ा यकीन है, आ, बड़ा एतबार है कि आप जो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो मैनिफेस्ट होगा। सो ये बड़ी अच्छी पॉजिटिव थिंकिंग है जो मुझे फ़ील हो रही है आप लोगों से। सो अगर ऐसा आप फील नहीं कर रहे हैं सो आपको इस एनर्जी में होना चाहिए, because आप मास्टर मैनिफेस्टर्स हैं। आप जो चाहें आप क्रिएट कर सकते हैं, जिस वक्त चाहें आप अपनी रियलिटी को चेंज कर सकते हैं सिर्फ अपनी सोच को बदलने से। सो, कोशिश करें कि आप पॉजिटिव रहें और स्ट्रॉन्ग रहें अगर आप ऐसा फील अभी नहीं कर रहे हैं। सो I feel कि आप इस एनर्जी में आने वाले हैं अगर आप इस एनर्जी में नहीं भी हैं, बट ओवरऑल I feel कि आप बहुत अच्छी एनर्जी में हैं, आप बड़े ओपन हैं, आपके अंदर कोई नेगेटिविटी, कोई एंगर मुझे नज़र नहीं आ रहा है और आप अपने पार्टनर के साथ आगे बढ़ने के लिए बिल्कुल ओपन हैं। सो, आपके पर्सन की एनर्जी देख लेते हैं। शुरुआत ही फोर ऑफ पेंटिकल से हो रही है। सो फोर ऑफ पेंटिकल्स मुझे पता नहीं क्यों बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है ये card. I don't know why, because बड़ी स्टबन एनर्जी आती है इससे जब भी ये कार्ड आता है, बड़ी गार्डेड सी, क्लोज्ड ऑफ सी। बट इसका ये मतलब नहीं है कि आपके पर्सन एक बुरे इंसान हैं, बट येस मुझे ये नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन बड़े आ, इस वक्त इस प्रेजेंट टाइम में बड़ा स्टबनली बिहेव कर रहे हैं, एक्ट कर रहे हैं। कुछ चॉइसेस उन्होंने पहले ज़िंदगी में ली जिस पर उन्हें दुख है कि वो चॉइस उन्होंने सही नहीं ली थी। और ये चॉइस किसी एक इंसान यानी दो लोगों में नहीं, आप में और किसी और में नहीं, आपको पता होगा कि अगर आप में और किसी और में है, बट ये चॉइस वर्क, फैमिली और आप भी हो सकते हैं। यानी उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ को प्रायोरिटी दी आप पर, या किसी काम को या अपने फ्रेंड्स को प्रायोरिटी दी आप पर, कुछ इस तरह से भी हो सकता है ये। बट यहाँ पर एक चीज़ जो बड़ी मुझे क्लियरली नज़र आ रही है वो ये कि आपके लिए बहुत ज़्यादा उनके दिल में प्यार है, बट आपके पर्सन आपसे डिफरेंट हैं। And let me tell you this कि आप अपने पर्सन से ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं। uh, मुझे आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल इंसान नज़र नहीं आ रहे एंड I feel कि वो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी में नहीं जाते हैं, मे बी वो इन चीज़ों पर बिल्कुल भी एतबार नहीं करते हैं।
कुछ लोगों के लिए ये भी नज़र आ रहा है। बट येस, आपके पर्सन अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पर हैं, नो मैटर what, वो कुछ नया सीख रहे हैं और वो स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं। एंड I feel कि इसमें बहुत बड़ा हाथ आपका है। आप जब से उनकी ज़िंदगी में आए हैं आ, वो बहुत कुछ लर्न कर रहे हैं सबकॉन्शियसली, चाहे कॉन्शियस लेवल पर वो इस बात को माने या ना माने और आपसे कन्फेस करें या ना करें, बट सबकॉन्शियसली आपके उनकी ज़िंदगी में आने से उन्होंने स्पिरिचुअली ग्रो किया है और वो बड़े हैरान हुए हैं कि आप जैसे लोग भी इस दुनिया में अभी एग्जिस्ट करते हैं जो इतना पॉजिटिव होकर और इस तरह से सोचते हैं जैसे आप सोचते हैं। So right now I feel कि आपके पर्सन इस जर्नी पर हैं, स्पिरिचुअल जर्नी पर बहुत कुछ सीख रहे हैं, बट कॉन्शियसली अभी उन्होंने रिकग्नाइज़ नहीं किया है और कुछ चीज़ें, कुछ पैटर्न्स, कुछ नेगेटिविटी है, कुछ टॉक्सिसिटी है uh, जो वो धीरे धीरे समझ रहे हैं कि उन्हें अपनी ज़िंदगी से एलिमिनेट करनी चाहिए, निकालनी चाहिए अपनी ज़िंदगी से, बिकॉज़ हमारे पास द डेविल कार्ड है और इन कार्ड्स के कॉम्बिनेशन में है। सो I feel कि कुछ ना कुछ ऐसा है जिसमें आपके पर्सन स्टक हैं, कोई टॉक्सिसिटी है, कोई कोई पैटर्न है, कोई उनकी शायद हैबिट है ऐसी जो अच्छी नहीं है, आदत है कोई ऐसी उनकी जो अच्छी नहीं है, जिसे वो धीरे धीरे रिकग्नाइज़ कर रहे हैं, करेंगे होपफुली। यहाँ पर इंडिकेट हो रहा है बिकॉज द हर्मिट एक बहुत स्पिरिचुअल कार्ड है, सोल uh, सर्चिंग का कार्ड है। सो I feel कि फाइनली आपके पर्सन उस लेवल पर आने वाले हैं जहाँ पर वो रिकग्नाइज़ करेंगे अपने फ्लॉज को और जो भी टॉक्सिसिटी है, जो भी ओल्ड उनके नेगेटिव पैटर्न्स हैं जिन पर वो आज तक चलते आए हैं, ओल्ड लिमिटिंग बिलीफ्स हैं जिन पर वो चलते आए हैं और उनसे उन्हें आज तक कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। और ख़ास तौर पर अगर वो किसी के साथ डीप कनेक्शन बनाना चाहें तो उन ओल्ड पैटर्न्स के साथ नहीं बन सकता है। ये डीप चीज़ें वो रियलाइज़ करना शुरू हो चुके हैं and they deeply are in love with you. आपसे वो प्यार करते हैं, बट I feel के थोड़ा सा स्टबननेस, डिनायल है यहाँ पर, डिनायल है कि वो आपके लिए क्या महसूस करते हैं। वो आपको, वो ख़ुद से भी नहीं मानना चाहते कि वो आपसे बहुत ज़्यादा उन्हें लगाव है, प्यार है, अटैचमेंट है, बहुत इमोशंस हैं उनके दिल में आपके लिए, बट वो बताना नहीं चाह रहे हैं। बड़े गार्डेड या क्लोज्ड ऑफ कह लीजिए नज़र आ रहे हैं कि वो शो नहीं करवा रहे हैं, बट आपके साथ एक बड़ा डीप और स्ट्रॉन्ग कनेक्शन वो महसूस करते हैं with the strength card. But उन्हें समझ नहीं आता कि वो आपसे ये डिस्कस कैसे करें, आपको कैसे बताएं। मे बी आप लोगों के दरमियान कुछ ऐसा हुआ कि अभी वो शायद आपको फेस नहीं कर सकते या आपको बता नहीं सकते, बट आपके लिए बहुत ज़्यादा डिज़ायर, बहुत ज़्यादा फीलिंग्स उनके दिल में हैं। बट अगेन मैं ये कहूँगी कि ये एक उनकी जर्नी है, स्पिरिचुअल जर्नी, जिसमें वो ग्रो कर रहे हैं और सीख रहे हैं। सो आई आई ऑल्सो फील कि शायद आपको इस बात से कभी कभार थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन होती होगी, बट कभी कभार आपको बड़ा अच्छा भी लगता होगा कि आप उनकी ज़िंदगी में कितना खूबसूरत चेंज लेकर आ रहे हैं और ये आप जानबूझकर नहीं कर रहे, बट ये लिखा था आप लोगों की डेस्टिनी में, ये फेटेड था, डिवाइनली गाइडेड था। मैं ये नहीं कहूँगी कि ये डिवाइनली गाइडेड है कि आपका यूनियन होगा इस लाइफ टाइम में। मैं चाहूँगी कि ऐसा हो, मैं आप लोगों के लिए दुआ करूँगी, बट ये डिवाइनली गाइडेड था कि आप दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी में आएंगे। और चूँकि आपके पर्सन स्पिरिचुअली कोई लेसन लर्न नहीं कर रहे थे, ग्रो नहीं कर रहे थे, अपनी स्पिरिचुअल साइड से कनेक्ट नहीं हो रहे थे, सो डिवाइन प्लान के मुताबिक आपको उनकी ज़िंदगी में भेजा गया और वो ट्रिगर हुए हैं या इंस्पायर हुए हैं और अब वो अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पर हैं, which is absolutely wonderful, beautiful कि आप वो पोर्टल बने हैं उनकी ज़िंदगी में, आप वो वजह बने हैं उनकी ज़िंदगी में कि वो चीज़ों को डिफरेंटली देखना शुरू होंगे। वो डीप जो चीज़ें हैं, अपनी ज़िंदगी के एस्पेक्ट्स हैं, उनके बारे में डीपली सोचना शुरू हो गए हैं, सोल सर्चिंग करने लग गए हैं। चाहे वो आपको ये बात बताएं या ना बताएं, बट उनकी ज़िंदगी में एक बड़ा मेजर चेंज आया है आपके आने से। और अगर आप इनके साथ कभी ना भी हुए, सपोज़ गॉड फॉरबिड, मैं ये भी कहूँगी, अगर आप उनके साथ कभी ना भी हुए, I feel के आपके लिए एक एक सॉफ्ट कॉर्नर उनके दिल में हमेशा रहेगा और आपको हमेशा वो एसोसिएट करेंगे अपनी इस स्पिरिचुअल अवेकनिंग से, अपने लेसन से एसोसिएट करेंगे कि यस, एक इंसान मेरी ज़िंदगी में आया था, उसकी वजह से आज मैंने ये सीखा या मैंने ये किया, you know. सो ये बड़ा खूबसूरत रीज़न होता है कि कोई आपको याद रखे, राइट? बट एनीवेज, आपके पर्सन के दिल में आपके लिए बहुत फीलिंग्स हैं, बहुत प्यार है, बट वो अभी आपके लेवल पर नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप लोग कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में जैसा आप चाहते हैं कि आप लोग कनेक्ट करें, उसकी मेन वजह यह है कि आप अपने पर्सन से स्पिरिचुअली काफ़ी ज़्यादा आगे हैं, एडवांस्ड हैं और आपके पर्सन अभी उस हद तक ना सोचते हैं, उस हद तक आ, आप कह लीजिए कि उन्होंने अभी वो इवॉल्व उतने नहीं हुए जितना आप इवॉल्व हुए हैं। आप ओल्ड सोल हैं। कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ लोगों की बहुत उम्र बीत जाती है और उन्होंने बहुत कुछ ज़िंदगी में नहीं सीखा होता, और कुछ लोग बहुत यंग होते हैं और वो अपनी यंग एज में ही बहुत से एक्सपीरियंसेस कर लेते हैं, बहुत कुछ सीख जाते हैं। सो हर इंसान की जर्नी है डिफरेंट। सो इस सेंस में I feel कि आप बहुत अपनी ज़िंदगी में एक्सपीरियंस्ड हैं अपने पर्सन की निस्बत, और इसीलिए आपने आप ज़्यादा इवॉल्व भी हुए हैं, आपके पास ज़्यादा नॉलेज भी है चीज़ों के बारे में और आपके अंदर अंडरस्टैंडिंग भी ज़्यादा है आपके पर्सन की निस्बत। सो, इसका ये मतलब नहीं होता कि कोई इंसान बुरा है, बट इसका ये मतलब है कि सबकी जर्नी डिफरेंट है। सो, आपके पर्सन अभी उतने इवॉल्व नहीं हुए जितने आप हुए हैं। सो, ये एक वजह हो सकती है कि आप लोग अभी उस तरह से कनेक्ट डीपली नहीं कर पा रहे हैं, बट आपके पर्सन इस जर्नी पर हैं, विच इज़ वेरी पॉजिटिव कि वो लर्न कर रहे हैं। सो, अब हम देखते हैं कुछ ऑरेकल्स आपके पर्सन की फीलिंग्स next 48 आवर्स में, और हम ये भी देख लेंगे कि अगर वो कोई एक्शन लेंगे next 48 आवर्स में। सो, हमारे पास है बिटर स्वीट। सो कुछ बिटर स्वीट मेमोरीज शायद आप लोगों की हैं। परसीवेरेंस। सो आपके पर्सन का आ, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसा उनके दिल में थोड़ा सा उनके अंदर ना प्राइड है, I feel थोड़ी सी ईगो भी है उनके अंदर, और वो चाहते हैं कि आप उन्हें परस्यू करें, बिकॉज़ उनके दिल में एक एहसास कमतरी कह लीजिए, एक कॉम्प्लेक्स कह लीजिए, कहीं ना कहीं ये है कि आप उनसे ज़्यादा इवॉल्व्ड हैं, आप उनसे ज़्यादा आपके पास नॉलेज है, या आप उनसे ज़्यादा एडवांस्ड हैं when it comes to finances. Overall आपकी ज़िंदगी शायद उनसे ज़्यादा बेहतर है, एटलीस्ट उनको ऐसा लगता है। अगर आप ये सोच रहे हो इन केस कि मेरी तो ज़िंदगी में मैं कुछ नहीं कर रहा या कर रही, कुछ भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं हो रहा, बट आपके पर्सन यही सोचते हैं कि आप उनसे ज़्यादा बेहतर हैं किसी ना किसी एस्पेक्ट में या हर एस्पेक्ट में ज़िंदगी के, और वो उनके अंदर एक ये ईगो है कि आप उन्हें परस्यू करें। ये वो फील करते हैं कि आप उन्हें परस्यू करें, उन्हें बड़ा अच्छा लगता है, उनकी ईगो को बड़ा बूस्ट मिलता है जब आप उन्हें परस्यू करते हैं, जब आप टेक्स्ट करते हैं या कॉल करते हैं, इनिशिएट करते हैं, तो उन्हें बड़ा अच्छा लगता है। विच इज़ चाइल्डिश, आप कह सकते हैं कि थोड़ा चाइल्डिश बिहेवियर है। फिर है हमारे पास ग्रीफ, बट डीप डाउन उन्हें बड़ा दुख है, बड़ा बड़े तकलीफ़ है, डिसअपॉइंटमेंट है उन्हें अपने आप से और अपने बिहेवियर से। फिर है हमारे पास प्रेयर। सो ये बड़ा अच्छा कार्ड है, प्रेयर का कार्ड जब भी आता है um, वो आपके वेल विशर हैं, इसमें कोई शक नहीं है। विद दिस कार्ड आपके लिए दुआ करते हैं, आपको मैनिफेस्ट करते हैं, आपको सोचते हैं बहुत ज़्यादा। दे रियली होप कि आप दोनों का फ्यूचर हो, आप लोगों का यूनियन हो, बट बड़ी डिसअपॉइंटमेंट होती है उन्हें ये सोच कर के जो उनका बिहेवियर है, but they can't help it. उन्हें ऐसा लगता है कि वो क्या करें फिर इस सारी सिचुएशन पर। वो वीक नहीं दिखना चाहते, वो लो नहीं दिखना चाहते आपकी नज़रों में, वो बड़े मे बी वो मास्क करते हैं अपनी फीलिंग्स को, आपके सामने बड़ा स्ट्रॉन्ग दिखना चाहते हैं, हैप्पी दिखना चाहते हैं, बड़ा प्राइड में, बड़ा ईगो में दिखना चाहते हैं, you know. सो ये ये फसाद है, ये ये एक झूठ है जो उन्होंने मास्क आपके सामने एक पहना होता है, बट डीप डाउन उनको बड़ा दुख है आपको दुख पहुंचाने का, आपको तकलीफ़ देने का उन्हें बहुत दुख है। सो लेट्स सी और उनकी फीलिंग्स आपके लिए next 48 आवर्स में और कोई एक्शन वो ले सकते हैं या नहीं। सो एनर्जेटिकली आपसे आ, मुझे बहुत ज़्यादा वो कनेक्टेड नज़र आ रहे हैं। हमारे पास है विजडम। सो इस कनेक्शन में कोई बहुत डीप डीप मीनिंग है जिसे आपके पर्सन ने अभी रिकग्नाइज़ तो नहीं किया, बट अगेन मैं ये कहूँगी कि वो इस जर्नी पर हैं और टाइम टू टाइम उनके दिल में ये ख़यालात आते हैं उनकी हायर सेल्फ से जब वो कनेक्ट थोड़ा बहुत करते हैं तो उन्हें ये ख़यालात आते हैं कि बड़ा कोई डीपर मीनिंग है इस कनेक्शन, ये कनेक्शन बहुत स्पिरिचुअल कुछ ख़ास है इसके अंदर। फिर हमारे पास मटीरियल हार्वेस्ट। सो मे बी वो अपनी मटीरियल लाइफ में ग्रो करना चाहते हैं, एक्सपैंड करना चाहते हैं, अपने फाइनेंसेस बेहतर करना चाहते हैं, ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, फाइनेंशियली ख़ुद को स्टेबल करना चाहते हैं। सो आई फील कि उन्हें कोई कामयाबी रिसेंटली मिली है या मिलने वाली है उनके फाइनेंसेस को लेकर। सो उसके बारे में भी वो सोचते हुए नज़र आ रहे हैं next 48 आवर्स में। सो लेट्स सी और उनकी फीलिंग्स आपके लिए next 48 आवर्स में और कोई एक्शन। सो, जैसा मैंने पहले कहा कि एनर्जेटिकली आप लोग कनेक्टेड नज़र आ रहे हैं next 48 आवर्स में। Very soon, wow. So yes, ये हमारे पास एक एक्शन का कार्ड हो सकता है। बहुत जल्दी heart to heart conversation, communication. Yes, आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं next 48 आवर्स में communication. Bottom of the deck पर है stay optimistic about your love life, positive thinking and faith will bring you romance. So बहुत जल्द आपकी कम्युनिकेशन uh, हो सकती है, एक डीप कम्युनिकेशन आपके पार्टनर के साथ। वो बड़ा स्ट्रगल करते हैं डीपली कम्युनिकेट करने में, बट आई फील के uh, अब वो स्पिरिचुअली ग्रो करना शुरू हो गए हैं और वो आपसे ऑनेस्टली कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ट्रूली सच्चाई के साथ आपसे बात करना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं। And with these two cards very soon के साथ आई फील के इंडिकेशन है next 48 आवर्स में आप लोगों की कम्युनिकेशन हो सकती है, ये पॉसिबिलिटी यहाँ पर है। <coughs> I am sorry. सो कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। हमारे पास है love is all around you, there is love everywhere all the time, simply acknowledge this as truth. So आप लोग ये लविंग एनर्जी महसूस करेंगे next 48 आवर्स में आपके पार्टनर की तरफ से। Wow, bottom of the deck पर हमारे पास है the union of hearts.
सो लिटरली कुछ लोगों का यूनियन हो सकता है, रिकन्सिलिएशन हो सकता है, बट आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं communication. So love is all around you, आप बहुत लवेबल हैं, love is in the air, चाहे थ्री डी में आपके पर्सन आपको आकर बताएं या ना बताएं, बट रियली वो आप आपसे बहुत ज़्यादा प्यार उन्हें है, वो महसूस करते हैं। आपकी जो लविंग एनर्जी आप उन्हें भेज रहे हैं वो रिसीव करते हैं, उन्हें महसूस होता है कि आपके दिल में बड़ा कंपैशन भी है और बहुत ज़्यादा प्यार भी है उनके लिए। सो उन्हें महसूस होता है। सो अगर आप लविंग एनर्जी, हीलिंग एनर्जी अपने पार्टनर को भेज रहे हैं, उन्हें महसूस होती है। सो मीनवाइल आपके लिए क्या आपके एंजल्स की एडवाइस है, आपके एंजल्स आपसे क्या कहना चाहते हैं इस सारी सिचुएशन पर, ये भी देख लेते हैं। सो, हमारे पास है द सिचुएशन विल इम्प्रूव, तो ये बहुत अच्छा ही कार्ड है। आ, आपकी सिचुएशन इम्प्रूव होगी, बड़ा ही लिटरल मीनिंग है इस कार्ड का, बेहतर होगी आप लोगों की सिचुएशन, बेहतरी आएगी। अगर अभी आपको लग रहा है कि पॉज में है, कुछ नहीं हो रहा, बेहतरी आएगी। वाह, दो कार्ड्स आ गए। मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर्स, सो आपको इनकरेज किया जा रहा है कि आप मेडिटेट करें। फिर है हमारे पास रिकंसिडर, सो दोबारा से रिविज़िट करें, अपने फ़ैसलों को रिकंसिडर करें, फिर से सोचें और उसके बाद कोई फ़ैसला कीजिएगा। ये भी एक मैसेज आ रहा है। और फिर है हमारे पास within the next few weeks, so अगले कुछ हफ्तों में मेजर चेंजेस, पॉजिटिव चेंजेस आप लोगों के कनेक्शन में आ रहे हैं। And wow, bottom of the deck पर हमारे पास है अबंडेंस, सो डेफिनेटली आप लोग एक्सपीरियंस करेंगे अबंडेंस। ये ख़ास तौर पर आपके लिए मैसेज है द व्यूअर, और आपसे ये कहा जा रहा है कि अगले चंद हफ्तों में आपकी सिचुएशन इम्प्रूव हो जाएगी। आप मेडिटेट करते रहें, आपको आंसर्स मिलेंगे, जो भी आपके जहन में क्वेश्चन मार्क्स हैं, अगर कोई मिस्ट्री है क्लियर हो जाएगा, क्लैरिटी आ जाएगी आप लोगों की ज़िंदगी में। सो येस, next 48 hours में काफ़ी ज़्यादा कम्युनिकेशन के चांसेस हैं, पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों की कम्युनिकेशन हो जाएगी, आपके पर्सन रीच आउट कर लेंगे। अगर आपने रीच आउट किया तो भी कम्युनिकेशन ईदर वे हो जाएगी, आई फील। बट मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप अपने पर्सन को टेक्स्ट कर दीजिए या कॉल कर दीजिए, ये टोटली आपका डिसीजन होगा। इन रीडिंग्स की बेस पर आपने कोई डिसीजन नहीं लेना है, अपनी इंटुइशन, अपनी गट फीलिंग से कनेक्ट किया करें और फिर कोई डिसीजन लिया करें। सो ये कार्ड्स हमेशा पॉसिबिलिटी बताते हैं और ये बताते हैं कि प्रेजेंट टाइम में आपकी एनर्जी क्या है, आप क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं, क्या आपकी थॉट्स हैं, वो रिफ्लेक्ट करते हैं ये कार्ड्स। सो ये हमेशा याद रखिएगा। अब हम आपके लिए सॉन्ग्स देख लेते हैं। सो आज मैंने सोचा कि सॉन्ग्स भी मुझे यूज़ कर लेने चाहिए। सो तीन सॉन्ग्स हम ले लेते हैं।
पहला सॉन्ग है हमारे पास मन भरिया बदल गया सारा वे तू मैनू छड़ जाना। नेक्स्ट इज़ मेरा दिल हाय दिल कब बन जाएगा तेरे काबिल। नेक्स्ट इज़ प्यार करके देखो ना मेरी तरह तुम भी कभी प्यार करके देखो ना। सो, ये हैं आपके सॉन्ग्स। अब हम आपके पर्सन की तरफ से कुछ मैसेजेस देख लेते हैं। ये सारे नए मैसेजेस मैंने क्रिएट किए हैं। सो, इसमें से थोड़े से हम आज ले लेते हैं। अगर वो अभी आपसे कुछ कहते तो क्या कहते, मे बी इन फ्यूचर कहें या पास्ट एनर्जी भी आ सकती है। ओके, 11 मैसेजेस मैंने ले लिए हैं। सो, मुझे महसूस हुआ कि मुझे 11 मैसेजेस लेने चाहिए, सो मैंने 11 मैसेजेस ले लिए। लेट्स स्टार्ट. पहला मैसेज है हमारे पास, I can't deal with emotions. So ये एक प्रॉब्लम मेजरली हो सकता है आपके पर्सन का कि उन्हें इमोशंस से डील करना नहीं आता, वो परेशान हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं जब उनके सामने कोई रोता है या इमोशनल होता है। उन्हें समझ नहीं आता कि वो अब इस सिचुएशन में क्या कहें या कैसे डील करें। ये आपके पर्सन का एक प्रॉब्लम हो सकता है। I wish I could have you. So they really wish कि काश वो आपको हासिल कर सकते। You are the song in my heart. आप लोग सॉन्ग्स के थ्रू कनेक्टेड हैं। Um, आप में से कोई सिंगर हो सकता है, मे बी आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है या आप सिंगिंग बहुत अच्छी कर लेते हैं या आपके partner. I want to hold you in my arms. So intimacy crave कर रहे हैं, आपको हग करना चाहते हैं। I know that you are trying your best. So वो आपसे ये कह रहे हैं कि दे नो, वो जानते हैं कि आप अपनी, आप अपना बेस्ट दे रहे हैं, आप पूरी कोशिश कर रहे हैं इस कनेक्शन को बेहतर करने की, और वो अप्रिशिएट करते हैं आपकी सारी एफर्ट्स को। Your silence is killing me. So maybe आप इस वक्त खामोश हैं, आप बात नहीं कर रहे उनसे और उनको बहुत तकलीफ़ हो रही है आपकी खामोशी से। मे बी ये आपकी एनर्जी भी है क्योंकि वो खामोश हैं और आपको बहुत तकलीफ़ दे रही है उनकी खामोशी। Call me. So this is the thing कि हम पहले बात कर रहे थे कि वो ये चाहते हैं कि आप उन्हें कॉल करें। अगेन मैं ये कहूँगी इसका मतलब ये नहीं कि आप उन्हें अभी कॉल कर दें, ये आपका डिसीजन होगा, बट उनकी ईगो को बड़ा बूस्ट मिलता है जब आप कॉल करते हैं या इनिशिएट करते हैं। I will commit. <clears throat> सो वो आपसे ही कह रहे हैं कि वो आपसे कमिटमेंट करेंगे बट अभी नहीं। I want to feel you again. So आपकी एनर्जी, आपकी प्रेजेंस को वो फिर से फील करना चाहते हैं। उन्हें वो फीलिंग बहुत याद है, पसंद है, और वो फिर से उस फीलिंग को जीना चाहते हैं जो उन्होंने आपके साथ फील किया।
I am missing you so much. So वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको याद कर रहे हैं। And last is I will call you. So इसका मतलब ये है कि वो चाहते हैं कि आप उन्हें कॉल करें, बट अगर आपने ना कॉल की ही तो फिर वो आपको कॉल करेंगे। सो डेफिनेटली शुरू से आखिर तक रीडिंग के कॉल टेक्स्ट की बात हो रही है। सो ये आप लोगों के लिए इंडिकेशन है, साइन है यूनिवर्स की तरफ से इस रीडिंग में कि आप ये कॉल, ये टेक्स्ट मैनिफेस्ट करने वाले हैं। आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं उनकी तरफ से कॉल next 48 hours में, डेफिनेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, पॉसिबिलिटी है। सो ये आप लोगों के चैनल मैसेजेस थे। अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आप फोकस कीजिएगा अपने क्वेश्चन पर और हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। ओके, सो हमारे पास है येस, येस और फिर है हमारे पास येस। सो बिग येस। आप लोगों का जो भी क्वेश्चन था आपका आंसर येस है। अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, house number. Okay, so let's see. हमारे पास है 888 एम जी, फिर है हमारे पास N number 7 Y G D number 6 I R X Y 11 11, फिर है हमारे पास टी ए एक्स, ये आपके एक्स हो सकते हैं, F S Q D Z C O, 0 भी कह सकते हैं आप इसको। फिर है हमारे पास टी एस नंबर 4, फिर है हमारे पास J I U number 8, N eight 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 फिर से हमारे पास आ गया। E two two R F and six. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, <clears throat> पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.